गुड मॉर्निंग गाइस, आज है 22 दिसंबर 2019। 22 दिसंबर 2019 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए 22 दिसंबर। महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की जयंती और गणित के क्षेत्र में उनके योगदान को चिन्हित करने के लिए हर साल 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। महान गणितज्ञ श्रीनिवास अयंगर रामानुजन की 125वीं जयंती को राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में घोषित किया गया है। चलिए अब आपको दिसंबर माह के सारे इंपॉर्टेंट डे रिवीजन कराते हैं। 1 दिसंबर वर्ल्ड एड्स डे, 2 December national pollution control day, 2 December को international day for the abolition of slavery, 3 December world day of the handicapped, 4 December Indian navy day, 5 December world soil day, 5 December को इंटरनेशनल वॉलंटियर डे, 6 दिसंबर सिविल डिफेंस डे, 7 दिसंबर आर्म फोर्सेस फ्लैग डे, 7 दिसंबर को जीएसटी स्टेक होल्डर फीडबैक दिवस, 9 December international anti corruption day, 11 December international human international mountain day, 10 December human rights day, 12 December international universal health coverage day, 14 December की बात करें तो वर्ल्ड एनर्जी कंजर्वेशन डे, 16 दिसंबर विजय दिवस, 18 दिसंबर इंटरनेशनल माइग्रेंट्स डे, 18 दिसंबर को वर्ल्ड अरेबिक डे, 19 दिसंबर गोवा लिबरेशन डे, 20 December international humour human solidarity day, 22 December national mathematics day. अगले क्वेश्चन पे जाने से पहले अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो लाइक और शेयर जरूर कर दें। क्वेश्चन नंबर 2, हाल ही में किस मंत्री ने कच्छ में 7 पाकिस्तानी शरणार्थियों को भारत सरकार द्वारा जारी नागरिकता प्रमाण पत्र सौंपा है? इसका सही आंसर है option number B Shri Mansukh Mandaviya. Shri Mansukh Mandaviya ने कच्छ में 7 पाकि-, पाकिस्तानी शरणार्थियों को भारत सरकार द्वारा जारी नागरिकता प्रमाण पत्र सौंपा है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। हाल ही में किस देश ने अपना पहला उपग्रह लॉन्च किया? इसका सही answer option number C Ethiopia. Ethiopia ने अपना पहला उपग्रह लॉन्च किया है। यह देश के अंतरिक्ष कार्यक्रम के लिए एक ऐतिहासिक उपलब्धि है जो अफ्रीकी अंतरिक्ष उद्योग के लिए एक बैनर वर्ष है। इथोपियाई रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट चीन के एक अंतरिक्ष स्टेशन पर हुआ। चलिए अब आपको इथोपिया के बारे में बताते हैं। इथोपिया की कैपिटल है अडिस अबाबा, प्रेसिडेंट है साले वर्क ज़वेड़े जो कि फर्स्ट फीमेल हैं। प्राइम मिनिस्टर की बात करें तो अबी अहमद जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। करेंसी की बात करें तो इथोपियन बिर, हाईएस्ट माउंटेन राज तहसीन, लार्जेस्ट लेक है लेक ताना। नेशनल गेम की बात करें तो फुटबॉल, एनिमल है लायन, फ्लावर है काला लिली। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं, ये मैप में इथोपिया।
क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में दोहा में छठवें कतर इंटरनेशनल कप में गोल्ड किसने जीता? इसका सही answer option number B, Mirabai Chanu. पूर्व विश्व चैंपियन भारोत्तोलक सेखोम मीराबाई चानू ने छठे कतर अंतर्राष्ट्रीय कप में महिलाओं के उनचास किलोग्राम वर्ग का स्वर्ण पदक जीता। 25 वर्षीय चानू ने 2020 टोक्यो ओलंपिक के लिए Olympic qualifying silver level event final ranking में एक सौ चौरानवे किलोग्राम के प्रयास के साथ स्वर्ण पदक जीता। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं। ये हैं मीराबाई चानू। मीराबाई चानू की बात करें तो ये इम्फाल की हैं। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। हाल ही में कौन सा बैंक हंड्रेड बिलियन का आंकड़ा पार करने वाली तीसरी भारतीय कंपनी बन गई है? इसका सही आंसर है option number B, H D F C bank. H D F C bank ने 100 अरब डॉलर के बाजार पूंजीकरण को पार कर लिया है और इस मील का पत्थर हासिल करने वाली देश की तीसरी फर्म बन गई है। H D F C bank की मार्केट कैप एक सौ चालीस दशमलव सात चार बिलियन डॉलर है और टाटा कंसल्टेंसी सर्विस यानी कि टी सी एस की मार्केट कैप एक सौ चौदह दशमलव छः जीरो बिलियन डॉलर है। एच डी एफ सी की बात करें तो यह एक सौ दसवें स्थान पर है सबसे मूल्यवान कंपनी के हिसाब से। चलिए अब आपको एच डी एफ सी के बैंक के बारे में बात हैं। एच डी एफ सी का फुल फॉर्म है the housing development finance corporation. इसकी स्थापना अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। हेडक्वार्टर है मुंबई, सी ई ओ है आदित्य पुरी, चेयरमैन है दीपक पारेख। टैगलाइन की बात करें तो वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड. चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। सत्तारूढ़ आवामी लीग की इक्कीसवीं राष्ट्रीय परिषद का उद्घाटन किसने किया? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। कालेश्वरम लिफ्ट सिंचाई परियोजना तेलंगाना में किस नदी पर स्थित एक बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना है? इसका सही आंसर है option number C, Musi river. यह विश्व की सबसे बड़ी उद्देशीय लिफ्ट सिंचाई परियोजना है। इस परियोजना को जलाशयों, पानी की सुरंगों, पाइपलाइनों और नहरों की एक जटिल व्यवस्था से सुसज्जित किया गया है, जिसके फलस्वरूप गोदावरी के पानी को ऊंचाई वाले स्थानों की ओर प्रवाहित किया जा रहा है। चलिए, ये तेलंगाना की परियोजना है। चलिए आपको तेलंगाना के बारे में बताते हैं। तेलंगाना का गठन 2 जून 2014 को हुआ था। तेलंगाना के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं श्री के चंद्रशेखर राव, GOVERNOR हैं डॉक्टर तमिलिसाई साउंडराजन। कैपिटल की बात करें तो हैदराबाद, लोकसभा सीट सत्रह, राज्यसभा सीट सात, टोटल डिस्ट्रिक्ट है इकतीस। मोस्ट पॉपुलर पर्सन्स की बात करें तो सानिया मिर्जा, साइना नेहवाल, मोहम्मद अजहरुद्दीन, वी वी एस लक्ष्मण, दिया मिर्जा और पी वी नरसिम्हा राव जो कि तेलंगाना से ही हैं। ब्रांड एम्बेसडर की बात करें तो सानिया मिर्जा और महेश बाबू।
स्टेट ट्री है जम्मी चेतु, फ्लावर है तांगेड़ू पुब्बू। एनिमल की बात करें तो स्पॉटेड डियर, स्टेट बर्ड है पाला पित्ता। मेन रिवर्स की बात करें यहाँ की गोदावरी, मूसी, कावेरी और कृष्णा। नेशनल पार्क है महावीर हरिना वनसाथली मुरुगवानी। डैम्स की बात करें तो नागार्जुन सागर, श्रीशैलम और डांस की बात करें तो गुसाड़ी। तेलंगाना से सटे हुए राज्य के बारे में बात है महाराष्ट्र है नॉर्थ में, छत्तीसगढ़ है ईस्ट में, कर्नाटका है वेस्ट में, आंध्र प्रदेश है ईस्ट एंड साउथ में। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं। ये मैप में तेलंगाना। क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में किस कृषि विश्वविद्यालय ने व्यावसायिक खेती के लिए प्रोसेसिंग ग्रेड वाइट ओनियन किस्म विकसित की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पंजाब कृषि विश्वविद्यालय। हाल ही में पंजाब कृषि विश्वविद्यालय ने व्यावसायिक खेती के लिए प्रोसेसिंग ग्रेड वाइट ऑनियन किस्म विकसित की है। यह विश्वविद्यालय वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में पंजाब वाइट नामक एक प्याज की किस्म विकसित की थी। इसकी औसत उपज 135 क्विंटल प्रति एकड़ थी। हालांकि इसमें किसानों ने दिलचस्पी नहीं दिखाई थी। पंजाब में दो से दो दशमलव एक लाख टन प्याज का उत्पादन होता है, जो राज्यों की आवश्यकता का एक तिहाई हिस्सा पूरा करता है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। हाल ही में किस राज्य में मौजूद सबरूम नामक स्थान पर इस राज्य का पहला विशेष आर्थिक क्षेत्र एस ई जेड बनाए जाने की घोषणा की गई? इसका सही आंसर है option number B, Tripura. Tripura राज्य का पहला विशेष आर्थिक क्षेत्र सबरूम में स्थापित किया जाएगा। इस संबंध में जारी सरकारी सूचना में कहा गया है कि इस प्रोजेक्ट पर 1550 करोड़ रुपए का खर्च आएगा, जिससे इस क्षेत्र के लगभग बारह हज़ार लोगों को कौशल आधारित रोजगार मिलेगा। चलिए अब आपको त्रिपुरा के बारे में बात हैं। त्रिपुरा का गठन 21 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को हुआ था। त्रिपुरा के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं श्री विप्लव कुमार देव, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। GOVERNOR की बात करें तो Shri Ramesh Bais, capital Agartala, first CM है Sachindra Singh Lal, first governor B K Nehru, Lok Sabha seat दो, राज्यसभा सीट एक, टोटल डिस्ट्रिक्ट है आठ। स्टेट ट्री की बात करें तो अगरवुड फ्लावर है इंडियन रोज चेस्टनट, एनिमल है Parry's leaf monkey. State bird की बात करें तो green imperial pigeon, main folk dance है बम्बू एरिया, नेशनल पार्क है clouded leopard, Rajbari, Gumti and Rowa tiger reserve. Dams की बात करें तो गुमटी, मेन रिवर्स है जूरी, ड्यू और लोंगाई। त्रिपुरा से सटे हुए राज्य के बारे में बात हैं, बांग्लादेश है वेस्ट में, नॉर्थ साउथ में असम है, मिजोरम है ईस्ट में। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं त्रिपुरा। ये मैप में त्रिपुरा।
क्वेश्चन नंबर टेन, हाल ही में किस कन्नड़ लेखक और आलोचक का निधन हो गया? इसका सही answer option number C, L S Seshagiri Rao. हाल ही में एल एस शेषागिरी राव, जो कि एक कन्नड़ लेखक और आलोचक थे, उनका निधन हो गया। कन्नड़ लेखक और आलोचक एल एस शेषगिरी राव का निधन उनकी हो गया। उनकी पहली कृति थी इडू जीवनी एक लघु कथा, जो कि 1948 में जारी की गई थी। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं, ये हैं एल एस शेषागिरी राव। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। आर्टेक की पांचवी संगोष्ठी कहाँ आयोजित की जाएगी? इसका सही आंसर है option number D, New Delhi. भारतीय सेना द्वारा पांचवीं आर्कटेक संगोष्ठी technology for non contact warfare के विषय पर तेईस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को दिल्ली छावनी के मानकेसा सेंटर में आयोजित की जाएगी। यह भारतीय सेना का अग्रणी आयोजन है जो रक्षा क्षेत्र में स्वदेशी क्षमताओं के उपयोग वाले क्षेत्रों के लिए एजेंडा तय करता है। चलिए अब आपको दिल्ली के बारे में आते हैं। दिल्ली का गठन सन 1911 को हुआ था। वर्तमान मुख्यमंत्री हैं श्री अरविंद केजरीवाल, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। उपराज्यपाल हैं Shri Anil Baijal ji, first CM Chaudhary Prakash, first उपराज्यपाल आदित्यनाथ झा। फर्स्ट लेडी सीएम की बात करें तो सुषमा स्वराज थी। लोकसभा सीट सात, टोटल डिस्ट्रिक्ट है इलेवन। इंदिरा गांधी एयरपोर्ट की बात करें तो सबसे बिजिएस्ट साउथ एशिया में है। लार्जेस्ट पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन इंडिया की बात करें तो दिल्ली में ही है। वर्ल्ड्स टॉलेस्ट ब्रिक मीनार की बात करें तो कुतुब मीनार। मेन रिवर यहाँ का यमुना। दिल्ली से सटे राज्य के बारे में आते हैं, हरियाणा तीन साइड से घिरा हुआ है और उत्तर प्रदेश ईस्ट में है। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं दिल्ली। ये मैप में दिल्ली। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हाल ही में आईपीएल 2019 की नीलामी के इतिहास में सबसे महंगे विदेशी खिलाड़ी कौन बने हैं? इसका सही आंसर है option number B, Pat Cummins. Pat Cummins ने गुरुवार को आईपीएल नीलामी के इतिहास में सबसे महंगा विदेशी खिलाड़ी बनकर इतिहास रच दिया है। इन्हें कोलकाता नाइट राइडर्स ने पंद्रह दशमलव पाँच जीरो इंडियन रुपये में खरीदा। पैट कमिंस की बात करें तो ये ऑस्ट्रेलिया के एक इंटरनेशनल खिलाड़ी हैं। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं, ये है Pat Cummins. Question number third, हाल ही में भारत ने ओडीआई में एक ओवर में कितने बना कितने रन बनाकर रिकॉर्ड बनाया है? इसका सही आंसर है option number C, thirty one. हाल ही में भारत ने वेस्टइंडीज के खिलाफ रोस्टन चेस के विरुद्ध ऋषभ पंत और श्रेयस अय्यर ने मिलकर एक ओवर में इकतीस रन बनाया है, जो कि भारत की तरफ से ओडीआई में सबसे ज़्यादा रन है। चलिए आपको ले चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। हाल ही में फीफा ने किस देश को टीम ऑफ द ईयर चुना है? इसका सही आंसर है option number B, Belgium.
हाल ही में फीफा ने बेल्जियम देश को टीम ऑफ द ईयर चुना है। फीफा विश्व रैंकिंग में शीर्ष पायदान पर मौजूद बेल्जियम को सफल वर्ष समाप्ति के बाद लगातार दूसरी बार FIFA team of the year चुना गया है। इस सूची में विश्व चैंपियंस फ्रांस दूसरे और ब्राज़ील तीसरे स्थान पर बना हुआ है। चलिए अब आपको बेल्जियम के बारे में बात हैं। बेल्जियम की कैपिटल है ब्रुसेल्स, मोनार्क किंग है किंग फिलिप, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर है Charles Michel, currency euro, national day इक्कीस जुलाई, बिगेस्ट लेक है इवा डी होरे। नेशनल गेम की बात करें तो फुटबॉल, पार्लियामेंट नेम है फेडरल, हाईएस्ट माउंटेन है सिग्नल डी बोट्रोंगे। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं, यह मैप में बेल्जियम। चलिए अब आपको फीफा के बारे में आते हैं। फीफा का फुल फॉर्म है the Federation International de Football Association. Headquarter है ज़्यूरिच ज़्यूरिच स्विट्जरलैंड। इसकी स्थापना 21 मई 1904 को हुई थी। प्रेसिडेंट है गियानी इन्फेंटिनो, जो कि आपको इमेज में दिखा रहे हैं, दिखाई दे रहे हैं। टोटल मेंबर्स है 211। मोस्ट वर्ल्ड कप विन की बात करें तो ब्राज़ील पाँच बार। 22 फीफा वर्ल्ड कप कतर की बात करें तो कतर में होगा, जो कि 2022 में होगा। ट्वेंटी फर्स्ट फीफा वर्ल्ड कप जो कि रशिया में 2018 में हुआ। 2018 का world FIFA world cup France ने जीता है क्रोएशिया को हराकर। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। हाल ही में आईसीसी ने महिला सशक्तिकरण के लिए किसके साथ साझेदारी जारी रखने की घोषणा की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यूनिसेफ। हाल ही में आईसीसी ने महिला सशक्तिकरण के लिए यूनिसेफ के साथ साझेदारी जारी रखने की घोषणा की है। चलिए अब आपको यूनिसेफ के बारे में आते हैं। यूनिसेफ का फुल फॉर्म है United Nations International Children's Emergency Fund. इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क। इसकी स्थापना 11 दिसंबर 1946 को हुई थी। हाल ही में 11 दिसंबर को स्थापना दिवस मनाया गया था। डायरेक्टर जनरल हैं हेनरिएटा फोरे, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रही हैं। टोटल मेंबर्स हैं एक सौ इक्यानवे। आपको आईसीसी के बारे में आते हैं। आईसीसी का हेडक्वार्टर है दुबई में। आईसीसी के वर्तमान चेयरमैन हैं शशांक मनोहर तथा सीईओ हैं मनु सावनी। चलिए आज चलते हैं स्टैटिक जी के क्वेश्चन की तरफ। प्रसिद्ध पेंटिंग बानीथानी चित्रकला की निम्नलिखित शैलियों में से कौन सी है? इसका सही आंसर है option number A, Kishangarh painting. चलते हैं आंसर ऑफ study क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में दिसंबर 2019 में जनता क्लिनिक कहाँ लॉन्च किया गया? इसका सही answer option number C, Rajasthan. चलते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की तरफ। फोर्ब्स इंडिया द्वारा वर्ष 2019 के लिए जारी टॉप 100 भारतीय सेलिब्रिटीज की सूची में किसे पहला स्थान मिला है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ऐसे ही Daily Current Affairs के वीडियो के लिए आप अपने चैनल pk smart study को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you.